नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूं आपके साथ आरजे अंजू। महंगाई से बेहाल जनता पर पाकिस्तानी सरकार डाल सकती है टैक्स का बोझ। आईएमएफ की शर्तों को किया स्वीकार। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ से लोन की गुहार लगाता पाकिस्तान अब रुके हुए ऋण कार्यक्रम को एक बार फिर से शुरू करने की योजना बना रहा है। पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान में आर्थिक संकट दिन प्रतिदिन गहराता ही जा रहा है। आर्थिक मोर्चे पर नाकाम पाकिस्तान अब देश के बाहर से मदद मांग रहा है। वहीं अब किसी भी तरह की शर्त को मानने के लिए तैयार है पाकिस्तान। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से लोन की गुहार लगाता पाकिस्तान अब रुके हुए ऋण कार्यक्रम को एक बार फिर से शुरू करने की योजना बना रहा है। इसके लिए नए करों के जरिए 200 अरब रुपए की राजस्व वसूली के लिए दो मसौदा अध्यादेश तैयार किए गए हैं। आईएमएफ की मांग के बाद उठाया यह कदम। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने ऋण देने के लिए पाकिस्तान के सामने कुछ शर्तें रखी थी। पाकिस्तान द्वारा यह कदम अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की ऋण संबंधी मांगों को स्वीकार करने के बाद उठाया है। पाकिस्तान बंद करेगा बिजली सब्सिडी। पाकिस्तान अपने आर्थिक संकट को दूर करने के लिए हर संभव प्रयास कर रहा है और हर तरह के प्रयास करने के बाद वो उस पर कार्य करने की सोच रहा है। पाकिस्तान द्वारा आईएमएफ की मांगों को स्वीकार करना इसी क्रम में बताया जा रहा है। इस मसौदे के तहत बने अध्यादेश में अध्यादेश में से एक बाढ़ शुल्क के लिए 100 अरब रुपए के लिए तैयार किया किया गया है। वहीं रात के वक्त बाजारों को बंद करने के बाद अब पाकिस्तान बिजली सब्सिडी भी बंद करने पर विचार कर रहा है। इसके अलावा निर्यात के लिए कच्चे माल पर बिक्री कर लगाने के अलावा बिजली और गैस टैरिफ में बढ़ोतरी पर भी विचार कर रहा है। पाक प्रधानमंत्री के आश्वासन के बाद आईएमएफ टीम कल पहुंच सकती है इस्लामाबाद। पाक प्रधानमंत्री द्वारा इन नीतिगत उपायों को लागू करने का आश्वासन दिए जाने के बाद अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की टीम कल 31 जनवरी को इस्लामाबाद पहुंच सकती है। बताया जा रहा है कि आईएमएफ की यह टीम लगभग चार महीने से राजनीतिक कारणों से पाक दौरे पर नहीं आ पा रही थी। इस सिलसिले में पाकिस्तान के एक कर अधिकारी ने इस बात को बताया कि उन्होंने दोनों अध्यादेश तैयार किए हैं। इन अध्यादेश के तहत विलासिता की वस्तुओं पर लगने वाली कर की दरों और नियामक शुल्क में वृद्धि हो सकती है। इसके अलावा पेट्रोलियम की कीमतों में बीस रुपए से चालीस रुपए प्रति लीटर की बढ़ोतरी हो सकती है। ऋणदाता के इनकार करने के बाद सरकार को आईएमएफ की शर्तों को स्वीकार करना पड़ा। तो इसी प्रकार देश विदेश की अन्य खबरें जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए Radio Hindustan पर। तब तक के लिए नमस्कार।